ये हूं सानिय अदिसी आप देख रहे हैं प्रहार टैंस मुंबई साइबर पुलीस ने ऐसे गिरों को पकड़ा है जो मुंबई में रहने वाले लोगों को अमेरिका में नौकरी देने का वादा करते थे और उनसे खूब सारे पैसे लूटा करते थे पुलिस ने इस गिरों में चार लोगों को गिरफतार किया है इन चार लोगों में से दो पूरुष और दो महिलाये शामिर है चारों ही जांबिया, युगांडा, नामी बिया और घाना जैसे बाहर की कंट्री के बताय जा रहे है पुलिस ने इने 22 नवेंबर को महराश्टर के पूने से गिरफतार किया है मुंबई साइबर पुलिस को एक महिला ने ये जानकारी दी थी कि एमेरिका में नौकरी दिलाने का जासा दे कर उनसे 26 लाख रुपे ठगे गए है इसी जानकारी के मताबी पुलिस ने 4 लोगों को गिरफतार किया है और पूरे रैकिट की पुलिस तराश कर रही है गिरफतारी के बाद इनके पास से 2 लाख से ज्यादा इमेल आईडी और 1 लाख 4 हजार मुबाइल नमबर पाए गए अपरात के लिए इस्तिमाल किये गए तेरा सेलफोन, 4 लैपटाप और 3 राउटर भी जब्द किये गए है जाज करने पर पता चला कि यह लोग ओवलेक्स लोटरी के नाम पर भी धोका धड़ी कर कई रुपे ठक चुके है सुनिए इस पूरे मामले में साइबर पुलिस ने क्या जानकारी दी है मुंबई पुलिस के साइबर गुनी शाका ने एक इंटरनेशनल क्रिमिनल्स इनवाल है ऐसा एक प्रॉड जो जॉब प्रॉड को इंवेस्टिगेट किया है और उसमें टोटल चार अक्यूज को अरेस्ट किया है यह चार अक्यूज चार अलग अलग देश के है जिसमें एक अक्यूज जांबिया का है दूसरा दो एक लेड़ी अक्यूज युगानडा की है और एक लेड़ी अक्यूज नामेबिया की है और चौता जो अक्यूज है वो गाना इस देश से बिलांग करते हैं यह जो फ्राड होता था यह U.S. Ambassador के नाम से फ्राड होता था इसमें U.S. जाने के लिए वीजा और U.S. में जॉब अफर किया जाता था U.S. Embassy के जो mail ID है उससे मिलते जुलते mail ID इन्होंने बनाए थे और लोगों से ये पैसे मांगते थे जौब देने के वीजा देने के बहाने इन्होंने जो इस crime के फिर्या दिये है इनसे करीबन 26 लाक रुपे लिए गए ये जब आपरेट करते थे तो ये अलग अलग mobile numbers, अलग-अलग email ID और अलग-अलग bank account जो इनके नाम पे नहीं है जो दुसरे के नाम पे है इनसे ये उपरेट करते थे इन्होंने और भी लोगों को फसाने की तैयारी की थी इसमें इनके search और scissor में हम लोगों को 2 लाक से उपर email ID जिनको ये job fraud के message बेजने आ ले थे और कम से कम एक लाक चार हजार लोगों के mobile number है जिनको ये लोग lottery fraud या gift या lucky fraud या job fraud के लिए messages भेजके उनको फसाने के तैयारी में थे हैं इनके पास में जो अलग-अलग crime के लिए जो drafts बनाए जाते है messages बनाए जाते है letters बनाए जाते है ये सब इनके पास से मिले हैं इन लोगों को 22 November को एक special operation करके पुने से उठाया है अभी ये police custody में हैं कि मैं जानाए जाते हैं आटारी में हैं आहारी एत क्वा ओिए ँगर, पर मांभी आए जालगिक डिता है हैरा सकता है एत बतार की बनाए जाफ दुदाती